हेलो फ्रेंट्स आप सब कैसे हैं आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे आज हम एक कलर में एक छोटा सा डिजाइन बनाने सीखते हैं लाइनिंग वाला लहर की तरह बनके राता है ये इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें फोर के मल्टिपल फंदे चाहिए फोर के मल साइड इस तरह से नजर आती है और ये डिजाइन की उल्टी साइड है उल्टी साइड इस तरह से नजर आती है ठीक है इसे बनाने की इस डिजाइन को आप जैन साफ स्वेटर में बच्छों के स्वेटर में कार्डिगन में जैकिट में बेबी फ्रॉक में श्रॉल में अब हम यसे बनाने के लिए हमने इसमें 15 फंदे लिए हैं 12 फंदे 4 के मल्टिपल करके हैं आंके में 3 फंदे एक्स्टरा हैं और यह सीधिस साइड है first row पहले डिजाइन सुरू करने से पहले हमें दो सलाई basic row बनाने है बैस बनाने के लिए हमें foundation row बनानी है सीधी साइट से एक उड़ी साइट से दो सलाई हमने بحक हमनेस बैसी करूद बनानी है उसके बाद हमें चार सलाई बार-बार रिपीड करनी हो ठीक है यह सीधी साइट है फ़र्स रो फांडेशन रो है यह पहला पंद सीधह बना लेते हैं उन आगे करेंगे, यहां से repeat pattern शुरू करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक उन पीछे लेकर जाएंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, ठीक है? एक फंदा उल्टा बनाएंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, यही चार फंदे आगे बार बार रिपीट करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाना है, तीन फंदे सीधे बनाने है, एक, दो, तीन, उन आगे एक फंदा उल्टा बनाना है, उन पीछे तीन फंदे सीधे बनाने है एक, दो, तीन, इसमें हमारे तीन डीजाइन बन कर आते हैं, आखिर में दो फ़ंदे बचे हैं, एक फंदा उल्टा बना लेना है, उन्पीछे एस तो स्टीच का फंदा सीधा बना लेना है, यह हमारी first basic row, उल्टी साइड है, दूसरी basic row, यह हमने दूसरी सलाई बनानी है, basic row पहला फंदा slip करेंगे, उन पीछे लेकर जाएंगे यहांसे रिपीट पैटर्न शुरू होता है, एक फंदा सीधा बनाएंगे उन आगे, तीन फंदे उल्टे बनाने हैं एक, दो, तीन एक सीधह बनाया है फिर थीन फन्दे उल्टे बनाया यही चार फन्दे आगे बार बार रिपीट करेंगे 已 पेछे लेकर जाएंगे एक फंद और बनायंगे 3 फंदे बनाने हैं 1 2 3 पेछे लेकर जाएंगे 1 सीधह बनाना है उन आगे लेकर आएंगे तीन फंद उल्टे बनाएंगे एक दो तीन उन पीछे लेकर जाएंगे एक फंद सीधा बनाएंगे उन आगे लेकर आएंगे एस दर स्टीज का फंद उल्टा बना लेना है ठीक है ये दूसरी हमने दो सलाई बनाई है एक सीथी साइड से एक उल्टी साइड से ये दो सलाई बस इसी बार बनानी है फिर हमने ये दो सलाई नहीं बनानी फिर हम जो चार सलाई बनाएंगे वही चार सलाई हमें रिपीट करनी है ठीक है तो यहां से हम अपना डिजाइन स्टार्ट करते हैं स सब्सक्राइमं करेंगे नाइगे लिए यान से हम रिपीट पैटन्र jsemरेंगे इच इस सब्सक्राइब जीजैते में करता है इस तरह सब्सक्राइब एproduct और नेसे की इस तरह से पीछन ago डोड़नेकि को इस तरह से पीछे रख लेंगे, पीछे करेंगे, इस तरह से सलाई पर left needle पर, फिर इस फंदे को आगे की साइड रखेंगे left needle पर, और तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, ती, ठीक है, अभ यही चार फंदे हमें आगे बार बार रिपीट करने हैं, उन आगे लेकर आएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे उन पीछे लेकर जाएंगे अब इन फंदों का ट्विश्ट करेंगे एक दो तीन यह जो तीसरा फंदा है सीधा इसको आगे लेकर आएंगे और आगे के दो फंदे पीछे लेकर जाएंगे इस तरह ऐसे यह तो फंदे पीछे लिकर जाएंगे लेखल नीडल पर इसना रागे लेकर आएंगे फिर तीनों फंदे सी deaf यहां पर दो डिजैन बन कराएं ए और यह तो मून आगे करेंगे एक फंद उल्टा बनाएंगे उल्ट पीछे एक दो तीन तीसरे नंबर का फंद आज आगे लेकर आएंगे आए कि एक, दो, ती, उन आगे, आखिर में दो फंदे बच्चे है, एक उल्टा बना लेना है, उन पीछे करके एस तर स्टीच का फंदा सीधा बना लेना है, यहां से यह हमारी फर्स्ट रो शुरू होती है, उल्टी साइड है, दूसरी सलाई, पहला फंदा सिलिप करेंगे, उन पी तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, ठीक है, एस तर स्टीच का फंदा छोड़ने के बाद, एक फंदा सीधा बनाएं, तीन फंदे उल्टे बनाएं, यहीं चार फंदे आगे, रिपीट करते रहना हमें बाद बाद, एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक, उन पीछे में दो बस्ते हैं एक 5 सीधा बना लेते हैं एसटी स्टीच का थे लिटा बना लिए का तीसरी सल आई है सीधिरिषाइद पहले औस सिलब़ करें जि यहां से रिपीट फन स्दर्ण करें में एक 5 पर बनाएंगे पीछे लेकर जाएंगे पहले हमने पीछे का फंदा आगे लेकर आए थे अब हम आगे का फंदा पीछे लेकर आएंगे तो यह जो पहला फंदा है इसको हम पीछे लेकर आएंगे और जो पीछे के दो फंदे उनको आगे लेकर आएंगे इस तरह से पीछे की साइ पिर तीनों फंदे सीधे बनाएंगे एक दो तीन इस तरह से बन कर आएगा अब यही 4 फंदे हमें आगे बार-बार रिपीट करने हैं उन आगे लेकर आएंगे एक फंद उल्टा बनाएंगे उन पीछे लेकर जाएंगे तीन फंदों का टूष्ट करेंगे आगे वाले फंदे को पीछे लेकर जाएंगे पीछे के दो फंदे आगे लेकर आएंगे पीछे के साइड से ये दो फंदे आगे लाने हमें इस तरह से और ये आगे का फंदा पीछे लेकर जाना है लेफ्ट नीडल पर पीछे वाले फंदे लेफ्ट नीडल पर डालेंगे आगे फिर तीनों फंदे सीधे बनाएंगे एक दो तीन उन पीछे लेकर आएंगे एक फंदा उल्टा बनाएंगे उन आगे लेकर पीछे लेकर जाएंगे तीन फंदों कर टुष्ट करेंगे पीछे के दो फंदे आगे लेकर आएंगे आगे का फंदा पीछे लेकर जाएंगे इस तरह से और तीनों फंदे फिर सीधे बना लेंगे एक, दो, ती, आखिर में दो फंदे बसते हैं, उन आगए करके एक फंदा उल्टा बना लेना है, उन पीछे एस तर श्टीज का फंदा सीधा बना लेना है, ठीक है, इस तरह ऐसा ये तीसरी साइट, फॉर्थ रो है, उल्टी साइड, पहला फंदा सिलिप करेंगे, उन पीछ लेकर जाएंगे, यहां से रिपीट पैटन सुरू करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, उन आगए तीन पंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, ती, एस तर श्टीज का फंदा छोड़ने के बाद यही चार फंदे आगए बार बार रिपीट करने हैं, एक फंदा सीधा बनाना है, उन आगे तीन पंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, ती, उन पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा बनाना है, उन आगे करके तीन पंदे उल्टे बनाने हैं, एक, दो, ती, आखिर में दो फंदे बचे हैं, एक फंदा सीधा बना लेना है, उन आगे करके ए होने के बाद एक बार फर्ष्ट रो से सुरू करते हैं कि चार सलाइप पूरे होने के बाद फिर से फर्ष्ट रो से किस तरह से सुरू करना है देखते हैं फिर पहला फंदा सिलिक करेंगे उन आगे लेकर आएंगे यहां से रिपीट पैटन सुरू करेंगे एक फंदा उल्ट लिखेट टू राइट करेंगे इसको हम इस िस तरह से सलाईकर मेंश उतारके, ये दो फंदे पीछे спокойright, पीछे रखेंगे, अधर नीडल पर और पीछे बाले फंदे को आगए रखेंगे left नीडल पर, फिर तीनों फंदे सीधे बनाएंगे एक, दो, ती, ठीक है, S-Stish का फंदा छोड़ने के बाद, यही चार फंदे आगे बार बार रिपीट करने हैं, उन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, उन पीछे, तीन फंदे हैं सीधे, तीसरे नमबर का फंदा लेकर, आगे लेकर आएंगे, और आगे के दो फंदे उन आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, उन पीछे, तीन फंदो का ट्विस्ट करेंगे, तीसरे नमबर का फंदा आगे लेकर आएंगे, आगे के दो फंदे पीछे लेकर जाएंगे, और फिर तीनों फंदे सीधे बनाएंगे, एक, तो, तीन, आखिर में दो फ अच्छालाई बार-बार रपीट करने पर इस तरह से यह लहर वाला डिजाइन बन कर आता है यह देखे इस तरह मैं बन दर आना है thank you, bye bye